चलिए गुड बॉर्णिंग ग्लास कैसे हो आप लोग ठीको चलिए आज हम लोग ओजोन की तुलना करेंगे ऊजोन जैसा यह कंपॉंड है जिसे हम लोग hydrogen peroxide कहते हैं आज कंपैरिजन करेंगे hydrogen peroxide और ओजोन के बीच को बीचा इसा होता है हाइड्रोजन पर ऑक्साइड यह हाइड्रोजन पर ऑक्साइड है और ऑजोन कैसी होती है यह यह ओजोन है यह ओजोन का मोलिक्यूल है और यह हाइड्रोजन पर ऑक्साइड का मोलिक्यूल है हैं तो आज को में नोग और नोग ने हुए कम्पैरिजेंगर काफी कुं नाक्ता अपको यह सब्सक्राइए कि इन तोनों की फीचर काफी कुछ मैच करते हैं यह वास्तों वातर आप मॉल् formally कूल है ये आप देख रहे हैं ये वास्तों में वाटर मॉलिक्यूल है ये वाटर मॉलिक्यूल है और ये वास्तों में क्या ओक्सियन मॉलिक्यूल है और इसके पास भी एक एक्स्ट्रा ओक्सियन है इसके पास भी एक एक्स्ट्रा ओक्सियन है तो बात एक्स्रा और extra के बीच में हो रही है, या पानी है और यह oxygen है, इसके पासचर का यो बात भो गी है तो ऑर यह बीचिंग नेशर रखता है, बीचिंग नेशर दोनों के पास bleaching nature होता है bleaching nature hydrogen peroxide के पास भी होता है bleaching nature ozone के पास भी होता है यह इसको हम लोग बोलते हैं H per oxide hydrogen peroxide और इसको हम लोग क्या बोलते हैं ozone बोलते हैं जिसे हम लोग tri oxygen भी कहते हैं अ अधिक है तो दोनों के पास ब्लीचिंग नेचर है डोनों वीचिंग नेचर लगते दोनों ओक्सीडाइजिंग नेचर रखते हैं दोनों के पास oxidizing nature है दोनों oxika रखकार करते हैं यह सारी बाते हैं इन में इसलिए इनके बीच में comparison करना है हमें और इसके बाद इन लोगों के बीच में difference भी निकलना है कि इन में difference क्या है comparison क्या है और difference क्या है यह hydrogen paroxide ferosulfate को ferric sulfate में convert कर देता है यह भी ferosulfate को acidic medium में ferric sulfate में convert कर देता है बहुत सारी reaction इनकी आपस में common है इसका भी प्रियोग कुछ भोज़पदार्तों के परिड़क्षण में किया जाता है इसका भी प्रियोग भोज़पदार्तों के परिड़क्षण में किया जाता है ऐसी बहुत सारी समानता हैं दौनों के बीच में जब इतनी समानता है होती है तो फिर इनकी बीच में भीनता हैं निकाली जाती है अब चलिए प्रियोगे इनकी बीनता की बात करें तो वो हर तो हम जो हाइडसेंस is रोक्साइड के बारी हरा कि हाइडसें पर साइड इक विख कुड है और यह उसर क्या है पीटे गयस है यह यह बाई साम ने कुड है और यह क्या है यह फिर यह इस के वारे मैं एक बात और जान लें कि यह लिक्वड है लाइट बिलू है कर लाइट बिलू कर लिक्वड है और गे इस-वारी लाइट बिलू कर यह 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 जायन होता है और गन्द ही जिसको वह हम लोग कहते और लेस कोई गंदन नहीं लेकिन इसमें हम लोग कहेंगे मचली जैसी गंदन फिस लाइक इसमें मचली कैसी गंदन आती इसमें अच्छा एक और बात कि यह एच जी के संपर्क में आएगा तो कोई क्रिया नहीं करता है और यह एच जी के संपर्क में आ गई तो एच जी का तलनस्ट हो जाएगा तलनस्ट मतला विदि ओजोन मरकरी के कॉंटेक्ट में आ ली तो मरकरी का तलनस्ट करता है ऐसे यह कोड़ होता है टेत्रा मैथिल बेस के साथ हाईडिजन पर औक्साइड कोई क्रिया नहीं करता लेकिन ओजून टेत्रा मैथिल बेस पेपर को नीला कर देती है इसे बहुत सारे डिफ इतनी सवांता है होने के बाद भी में डिफरेंस है कई सारी ब्लीचिंग नेचर दोनों का से में इस बाद में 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 आपको कुछ बिंदू बताओंगा जिनसे एक्जाम में आने वाले प्रिशनों का आप जवाब लेक सके तो चलिए आज हम इनका डिफरेंस देखते हैं इसको मिटा देते हैं जी बेसिक फंड ₰ चीजें बता दी हाइडरिजन पर होसएड एक लिकुड होता है उजो mana की यह उसाय एक अकी और जैसा कुछ चैसले मार्करी के शाथ हाओंगे और ली डिफे ठीव ओजोन मरकरी से क्लिया करती है और मरकरी को मरक्यूरस ऑक्साइड में कनवर्ट करती है जैसा कि हम लोगों ने अभी कुछ दिन पहले वीडियो देखा मरकरी के साथ रेक्सन में मरकरी का जो गुर होता है मैनिस का प्रॉपर्डियोस को फिनेस खतम कर देती है और मरकरी में टेलिंग नीचर आ जाता है जिसे टेलिंग ओफ मरकरी बोलते है तो यह गुर आ जाता है तो हम लोग इस डिफरेंस को आँगे चलके समझने का प्रियास करते हैं सिस्टेमेटिकली डो पार्ट में डिवाइड कर गी चलिए इसको मिटा जाते हैं हाइडिजन पर ओक्साइड और ओजोन में सिस्टेमेटिकली डिफरेंस देखते हैं इन दोनों में क्या अंतर है हाइडिजन पर ओक्साइड और यहां मैं लिख रहा हूँ ओजोन दोनों में डिफरेंस देख रहा है और जो पहले नंबर का जो डिफरेंस है हाइडिजन पर ओक्साइड में यह पहला पॉइंट है लाइट बिलू कलर लिक्विड लाइट बिलू कलर का लिक्विड है हलके नीड एरन का दिर्व है और इसके बारे में एक बात हो, ये गंद हीन है, यनी orderless, और ये एक बात हो लिख सकते हैं स्वाद हीन है, गंद हीन है और स्वाद हीन है, यहा लिखेंगे, ये light, blue color, ये light blue color की yes है, और जिसमें फिस यानि मचली फिसलाई की स्मेल आती है मचली के जैसी गंद आती है पहला पॉइंट के लिए हो गया दूसरी बात हम लेखेंगे कि यह मरकरी के साथ कोई किरिया नहीं नहीं करता है मरकरी के साथ कोई किरिया नहीं करता है को लेकिन यहां हम लिखेंगे यह मरकरी का तलड नस्ट कर देती है मरकरी का तल नस्ट कर देती है जिसके कारल मरकरी का जो मेंस्क्स प्रॉपर्टी वो समाप्त हो जाती है और टेलिंग और मफ टेलिंग साफ मरकरी का नीचर आया तक टेल बनने लगती मरकरी में वहीं चलिए तीसरी बात है यह है टेट्रा मैथिल बेस एक पदास होता है टेट्रा मैथिल बेस से कोई क्रिया नहीं करता टेट्रा मैथिल बेस के साथ कोई क्रिया नहीं करता इसमें लिखेंगे यह है टेट्रा मैथिल बेस पेपर को नीला कर देती है टेट्रा मैथिल बेस पेपर को नीला कर देती है अगली बात हम लोग दिख सकते हैं तीसरी बात यह है बेन जी डी पेपर से कोई क्रिया नहीं करता है यह यह हैं बेन जी डी पेपर को दो कुण कर देती है यह कि बेंगीडीन पेपर को ओजोन भूरा कर देती हैं लेकिन बेंगीडीन पेपर हाइड़ुजन परोकसाइड से कोई क्रिया नहीं करता है इतनी सी बात है चलिए पादमा पाइंट लिखेंगे इसके बारे में यह अमलिय केमन फूर को रंग हीन कर देता है क्योंकि दरेश बन जाता है एस डिक मीडियम में पोटेशियम पर मैंग्न में कनवर्ट हो जाता है जिससे केमन फूर का जो कर हैं जो उसका कर्लर ओता है निक अफूर फूर से कोई किरिया नहीं करते है कोई किरिया नहीं करते है कोई किरिया नहीं करते है कि छटनी बात जो है अमली एपोटेसियुम डाइक्रोमेट अमली एपोटेसियुम डाइक्रोमेट यह है अमली एच प्रस का मतलब होता है तो उनको हम लोग संखेट में लिख सकते हैं यह है H plus K2Cr2O7 इसका मतलब हो गया आमली एक कोटेसियम डाइक क्रोमेग के साथ आमली है K2Cr2O7 के साथ ब्लू पर क्रोमेग जिसका सूथ होता है CRO5 बनाता है इसमें लिखेंगे यह कोई क्रिया नहीं करता है कोई क्रिया नहीं करता है ठीक है चलिए एक डिफरेंस और दोनों में लोट किया जा सकता है नमबर एक एस टू टू और इधर लिखा है मैंने ओजो एक डिफरेंस और लोट किया जा सकता है सेवन्थ नमबर का कि यह है टिया यह सो फोर का होल ट्वाइस इसको केते टाइटेनियम सलफे के साथ नारंगी नारंगी रंग देता है टाइटेनियम सलफेट के साथ नारंगी रंग देता है इसमें लिखेंगी यह कोई क्रिया नहीं कर देता है तो बिटे यह हाइडिलन पर उक्साइड और ओजोन के मद में दिफरेंस हो गया इनको जानना है कि जो हाइडिलन पर उक्साइड होता है लाइट विलू किलर लिक्विड होता है ठीक है मरकरी के साथ कोई क्रिया नहीं करता टेटा मैथल बेस के साथ कोई क्रिया नहीं करता बैंजीडीन टेपर से कोई क्रिया नहीं करता लेकिन कि एस डिप पोटेसियुम पर मेंगेट के सब्सक्राइब कर देता है अब दूसरी तरफ ओजों देखें ओजों क्या है लाइट ब्लू किलर की गैस है फिस्ट लाइक स्मेल इसमें मचली के जैसी गंद आती है यह मरकरी का तल नस्ट कर देती मैं इसकस प्रॉपरटी जो हमने मनें उस्ट रटेती मैं इस तरह बेस पेपर को नीला कर देती है और बंजी दिन पेपर पूरा कर देती है यह अमलिय एक्द मिन फूर से कोई रिक्सन नहीं करती है कि I am Ora यह पोटेस्युन डाइक्रोमेट से भी कोई रियक्शन नहीं करती और ताइटेनिक सेलफेट या टाइटेनियुम सेलफेट के साथ भी ओजोन कोई किरया नहीं करती है उमीद है यह यह ओजोन का जो ओजोन हाई डिफ्रेंस है वह आपको समझ में आगया होगा चलिए अंगल नीचे दिया गया है उसमें पूछ सकते हैं मेरे वीडियो को अटेंडेंस जरूर दें